Agreeable का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Agreeable का मतलब होता है जो एग्री होने के काबिल होता है या एग्री होने के लायक होता है उसे हम Agreeable कहते हैं, यानी कि सहमत, स्वीकार्य, उपयुक्त, सुखद, अनुकूल, मिलनसार या मनभावन। यानी कि the term agreeable is an adjective that describes something और someone as pleasant, pleasing और easy to agree with. It conveys a positive and accommodating nature and it is often used to describe situations, people or things that are enjoyable or easy to get along with. यानी कि Agreeable हम उस व्यक्ति को या उस स्थिति को कहते हैं जो सुखद होती है या जो आसानी से मान जाता है या आसानी से जो आपके साथ अनुकूलन उसका हो जाता है, सहमत हो जाता है। इसके कुछ एग्जाम्पल्स की हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले अगर किसी की पर्सनैलिटी की बात करें तो जैसे हम ये कहें कि उसका व्यक्तित्व मिलनसार है और वह हमेशा मिलनसार रहती है, तो आप कह सकते हैं she has an agreeable personality and is always friendly. She has an agreeable personality and is always friendly. या फिर कई बार हम सिचुएशंस या सर्कमस्टेंसेस की बात करें तो Agreeable का हम इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि अगर आप ये कहें कि रात के खाने पर हमारी सहमतिपूर्ण बातचीत हुई, सकते हैं we had an agreeable conversation over dinner.
तो आप कह
We had an agreeable conversation over dinner. या अगर आप ये कहना चाहें कि पकवान का स्वाद मन भावन था जो सभी को पसंद आया, तो यहाँ पर हम टेस्ट या स्मेल की बात कर रहे हैं, तो आप कह सकते हैं the dish had an agreeable flavour that everyone liked. या अगर आप या किसी चीज़ का कंप्लायंस या कंसेंट की बात करें, या अगर आप ये कहना चाहें कि वह परियोजना में प्रस्तावित बदलावों से सहमत थे, तो आप कह सकते हैं he was agreeable to the proposed changes in the project. He was agreeable to the proposed changes in the project.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।